चोथे चर्ण का चुनाव खतम हो गया है भारती जनता पाड़ी का जूट जितना पहार चर्णा ता पहार चड़ चुका है चोटी से अब उतरना शुरू हो गया है अब लोड़कना शुरू हो गया है उनका काउंट डाउन के साथ साथ माउंटेन डाउन भी शुरू हो गया ह मैं अपने प्रेस के साथियों को भी चार जून के जो सुनेरा समय आने वाला है उसके लिए बढ़ाई दूँगा कि उस दिन Freedom of Press का दिन भी होगा मीडिया मुक्ति और Freedom of Press का दिन भी चार जून होगा भारती जनता पार्टी अपने ही नेगेटिव नेरेटिव में उलज गई है और जब हम पीशे मुड़ करके देखते हैं दस साल दिल्ली की सरकार और लगबग साथ साल उत्तरपदेश की सरकार में हर बात उनकी जूटी निकली वादे उनके जूटे निकले और हाल में जो हम लोगों ने उनका चुनाव देखा है वो उनकी बूद कमेटियां लूट कमेटि के तरह काम करने लगी है और जो जन समर्थन इंडिया गड़बंदन के लिए जनता में दिखाई दे रहा है आने वाले समय में 140 करोड की जनता भारती जनता पार्टी को 140 सीटों के लिए भी तरसा देगी भारती जनता पार्टी का रत फस नहीं गया है धस गया है और इसी लिए उनकी भाशा बदली है जो उन्हें अपने काम पर बोट मागना था वो अपनी भाशनों में भाशा बदल दिया है इसलिए नकारादम के राजनीत का समय खतम हो गया है लोग और देश की जनता बदलाब चाहती है वो बदलाब चार्ज उनको आने वाला है इंडिया गड़बंदन की सरकार बनेगी तमाम जो जनता के लिए और जो हमारा किसान बैठा देख रहा है कि किसान की मदद हो सहोग हो खुशाली के रास्ते पर किसान जाए उसे जो जूटा सपना दिखाए गया था आयदोगनी का और काले कानून लाकर के जो उसके साथ अन्याय हुआ था वो भी किसान भूला नहीं है वो थार से जो किसानों की जान गई थार वाला घटना भी किसान भूला नहीं है और इनकी सरकार में लाखों किसानों ने आत्मत्या किये गुंदेल खंड का इलाका उत्तरप्रदेश का वो है जहां पर सबसे ज़्यादा किसानों ने आत्मत्या की जो जन समर्थन मुझे कल दिखाई दिया है गुंदेल खंड के लोग भारती जिन्ता पार्टी को खंड खंड कर देंगे वहाँ पर कोई भी खाता खंड खंड वाला भारती जिन्ता पार्टी का नहीं है और मैंने कई बार का उफिर क्या था हूँ प्रेस के सामने इंडिया गड़बंदन उत्तरप्रदेश में 79 सीटें जीत रहा है और क्यूटों में लड़ाई में है